नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूटीव चैनल में बहुत बहुत स्वागत है चाड़क के नीती की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ चाड़क के नीती को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंततक जरूर देखें दोस्तों महान ग्याता आचारे चाड़क ने अपनी नीती में पती पतनी और पुत्र के ऐसे लक्षणों के बारे में बताया है जिन पर मनुष्य को सदैब ही नजर रखनी चाहिए अर्थात ऐसे व्यक्ती पर छिपकर नजर रखकर उसकी परक करनी चाहिए क्यूंकि ये लोग अपने स्वभाव के कारण किसी भी अनर्थ को निमंतरण दे सकते हैं पर आया व्यक्ती अगर विश्वास घात करे तो व्यक्ती को उतना दुख नहीं होता लेकिन जब उसके अपने ही उसके साथ विश्वास घात करे तो मनुष्य को मृत्यू के समान होता है इसी कारण से ब्यक्ति को आचार चाड़के की इन नीतियों को जरूर जानना चाहिए दोस्तों चाड़की जी बताते हैं महिलाएं पती के होते हुए भी अन्य पुरुषों के साथ संबंद बनाये रखती हैं अत्वा अपने पुराने प्रेमी के साथ पती की पीट पी मन मर्जी से बेवहार करती है और विबाह के सभी बंधनों को तोड़कर एक कुल्टा की इतरहे पराय मर्दों के साथ काम बासना की त्रिप्ती करती है परंतु केबल महिलाओं को दोस्त देना उचित नहीं है आजकल समाज में ऐसे पुरुष भी मौजूद हैं जो पतनी के होते हुए भी पराई इस्त्रियों के साथ संबंध रखते हैं विबाह के पस्चात ब्यक्ती को अपने जीवन साथी के साथ बफादर रहना जाईए नहीं तो रिष्ते में दरार पड़ सकती है दोस्तो इसलिए आचारे जारक ने अपनी नीतियों में इस्त्रियों के ऐसे लक्षण बताए हैं अगर आपको भी अपनी पत्नी में ऐसे लक्षण दिखाई दे तो आप ऐसी इस्तरी पर हमेशा छिपकर नजर रखें क्यूंकि महिलाएं आपने अबायद संबंदों को छिपाने में माहिर होती हैं वो तरह तरह की माया जानती हैं और अनेक प्रकार से अ आपने जीवन साथी के चाल चलन पर अवश्य ध्यान रखना चाहिए तो आए जानते हैं कि आचारे चाड़क ने किन लोगों पर छिपकर नजर रखने के लिए कहा है दोस्तों चाड़क के जी कहते हैं इस्तरी और पुत्र पर कभी भी भरोसा नहीं करना चाहिए क्योंकि लाल्ची इस्तरी और लाल्ची पुत्र कभी भी आपका साथ छोड़कर आपको नुक्सान पहुचा सकते हैं दोस्तों दूसरी बात में आचारे चाड़क के कहते हैं अगर पतनी और पुत्र आपका विश्वास पात्र बन जाए तो उसके सामने विश्वास रखने का केबल ढोंग करें और चिपकर उसके कारियों की निगरानी करते रहें अर्थात वो आपकी पीट पीछे आपके विश्वास करना कभी भी उचित नहीं होता दोस्तों चाड़क के जी के अनुसार अगर आपकी पतनी चरित्रहीन है और आपसे बातें चिपाती है तो उस पर चिपकर नजर रखनी चाहिए और ऐसी पतनी का त्याग करना ही उचित होता है क्यूंकि कुल्टा इस्त्री अपना स्वाभाव कभी बदल नहीं सकती दोस्तों आज का वीडियो बस यहीं तक हमाशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी परकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि भविश्य में आने बाली हमारी सभी वीडियोज को आप आसानी से देख सकें मैं मिलता हूँ आप से एक ऐसी ही इंट्रेस्टिंग इन्फोर्मेटिब वीडियो के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै भारत